ऐसा है हम बच्पन से बीजेपी को देते हैं लेकिन इस बार हमारा मन भी अखिलिश को है इसो चारतों बलातकार के केस है योगी बावावदी और बावाजी मना हुआ पैर के कपड़ी देखिए ये एतासिक जीत होगी समाजवादी पार्टी की कौन से असी सुविदा हैं आप गिना ये कौन से असे बड़े काम बीजेपी नहीं की अरे मैं थोड़ा जल्दी में हूँ विदान सबा चुनाव 2022 की आमद हो चुकी है चुनावों की तारिकों का एलान हो चुका है और पहले चरण में 10 फरवरी को वोट डाले जाएंगे 10 फरवरी को यानि यहाँ पर 11 जिलों की 58 विदान सबा सीटों में वोट डाले जाएंगे सत्टक ये शिखर तक यहाँ पर विदान सबाशार जिम कौन जीतेगा ये सिर्फ घुजर करते हैं इस वक्त दादरी विदान सबाशेत्र के पूरा जो या मार्किट है वहाँ पर मौजूद है और हम यहां का मूट क्या है किसे जिताएंगे मायवती जी मनवीर बाटी अच्छा क्यों लाइक करते हैं उनी को पीजेपी क्यों ने क्योंकि पीछे आपके मौजूदा जो विधायक हैं वो बीजेपी से हैं लेकिन इस बार आप कह रहे हैं कि मनवीर भाटी नहीं उससे पहले भी बीजेपी से थे इसलिए दोबारा बीजेपी को चाहते हैं भाजबा सरकार को देंगे सब्सक्राइब करना है और ब्रेश्टाजार को घटाना है कुंटागर्दी खतम करवाना है काम किया है उन्होंने काम तो करने किन ले चोटे-मोटे काम तो और वहां परीजेपी को और आप किसे जिताने वाले इस बार किसे वोटेने वाले हैं या इट सपा को क्यों और क्यों गशू़ नाम किया आपका पर और भी कई यूवा मेरे साथ मौझूद हैं इनसे पूछते हैं क्या क्या है चलिए यहाँ पर हम इस वाक्त मौझूद हैं यह इस मार्केट में यहाँ पर आप देख सकते हैं अमरूद की नोने ठेली लगा रखें पूछ लेते हैं क्या नाम है आप का इसलिम मलेक अप्रवाइब क्या रहा इस बार कोविट में कैसा रहा आपका बिजनस वेपार कैसा डेली आप यहां पर लगाते हैं तो चुनावों को लेकर क्या मूड है आपका किसे वोड देंगे इस बार और दोमाई साइकल पर जाएगी जी क्यों क्यों कि वह वह सब्सक्र सब्सक्राइब कर दो हुआ है आपको पता है यहां से कौन है सपा का उमीदवार राजकुमार भाटी आप इस पर 2022 विदान सबाद चुनाव जो है आपके इलाके में दस फरवरी को बोट डाले जाएंगे तो किसे वोट देंगे यह हमारी तो मोधी को है बोट ऐसे क्यों मोधी सुझ देते आ रहे हूं तो खाने पीने को सब दे रहो और काची है वाके सब चीज दे रहो लेकिन आपके इलाके के जो विदायक है उनका नाम जानते हैं तेजपाल नागर तो ऐसे कौन से बड़े काम उन्होंने इस बार करव आपको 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 अखिलेश को वोट देंगे तो कॉंग्रेस के साथ तो गडबंदर नहीं है उनका कोई दिक्कत ना कोई वात ना जी क्या नाम है आपका सुबास पीजेपी क्यों क्यों बीजेपी ने काम करें सारे जैसे रोड़ बनवाए हैं रासंदेरिये सारे काम और गुंडा गर्दी खतम कर दी और क्या चीए तो यहां पर आप अपनी इलाके में अगर बड़े मुद्दों की बात की जाए तो कौन से अगले और आपका क्या नाम है देवनागर आथ तो यहां पर आपको क्या लगता है क्या चुनावी मूड है लोगों का लेकर और खास्तोर से आप किसे बोट देने वाले आखलेयश को देने वाले हैं पूर गलेयश जी ने जो भी ओजनादी योगि तो उनको विसरоп नाम देरे हैं बागी काम तो उनका किया हुआ योगी जी तो नाम वाले क्ट में सब वहां आई आई वेकूपार में आगे बीज़्य पी कि सपोर्ट कर रहे हैं देखो औरत का लेडी को सबको मान सम्मान करते हैं वो पिछली सरकार में किया विए जो भी योज ना दिये यह तो सिर्फ बीजेपी वाले उनको नाम दे रहें बागी कुछ नहीं बेरोजगार इतनी बढ़ा दिया आप देख रहें आपके सामने कितनी पर उगे कितने लड़ मैं और घडात कार देख लड़े मैं लेकिन कहना चाहता हूं सच्च्चा ही य क्या रहा हूं आपको मालम नहीं होगा लेकिन आपको मालम नहीं है आपके इलाखे में बड़े मुद्धे क्या हैं? बागे हैं मनमीर बाटी राजकुमार बाटी यह बहुत बड़ी आदमी है हमारी उम्मीदों पर बिल्कुल खराउत रहेंगे वो यह वाव के दिलों की धड़कन है और नहीं तो हमारे चाहस साथ चलके देखे लो हम बुजा रहे हैं वहाँ पर काफी लेमान के साथ इनकी तो पसंद अखिलेश है आप किसे वोट देंगे अखिलेश को देंगे और ना दें कि शुकू भी जी क्या नाम है आपका मेरे नाम दीपक नागर है और यहीं का निवा पसंद बने वे हैं क्या ऐसा ही है देखिए आज यह दादरी नहीं पूरे उत्तर प्रदेश में अखलेश शादव जी को सब लोग पसंद कर रहे हैं और उत्तर प्रदेश की जनता आज परिवर्तन चाहती है कि परिवर्तन हो और हर कोई चाहरा चाहे वो मुसलिम हो ब्राम अगर कोई यहां बाजबा का नेता हो मुझे बदा दो मिर सामने बदा दे कि अब ही तक इतने सालों में सपा ने दादरी विदान सभा सीर्चे जीत हासिल नहीं किया है क्या वज़ा देखते हैं जब इतना काम हुआ है देखिए यह एतासिक जीत होगी समाजवादी पार्टी की इतियास में पहली बार यहां से समाजवादी पार्टी का विदायक चुनने जा रहा है आप जितने भी लोग खड़े किसी से पूछ सकते यह तो बजा रहा कर आप देहात में जाओगे सब लोग चाहते कि समाजव समद है उसको हटा दिया और आपसे पहले 1912 में वाटल भिहरी जी वाजपाई जी ने अचर दाम में अनावरन किया था तो गूजर समद लिखा हुआ था सबसे पहले उस पे लेकिन आज पूरा हमारा गूजर समाल इस चीज़ से नाराज है और इनका बाइकट कर दिया यहा लेकिन अमिस सहाबी हमारे समाज को नाराज करके गए वहां पर बाबु हुकम सिंग जी की मूर्ति लगी हुई है उस पर माला रपन भी नहीं किया और बहुत वीडियो वायरल हो रही है कि उन्होंने मतलब के घर पर जाना था वहां भी नहीं गए और बीजेपी के लोगों उसने जिदाने आपकी विकास करा है और फिर भी बेरोजार की बहुत बड़ा चुके जी सरकार में बीजेपी के सरकार में क्योंकि बीजेपी की सरकार ने हमारे जो ठीए थे सब्जी के उनको भी नहीं लगने दिया हमने लोकडाउन में इतनी बेरोजगारी देखी है बहुत जाड़ा तो इसलिए यूपी के कौने कौने से संदेश आ रहे हैं अखिलेश आ रहे हैं लेकिन यह दादरी विधान हैं हम इंसे बात करते हैं आपका रफिंदर वावा रविंदर दी जि क्या लग रहे है इंसे वोट देंगे आप आ самой लूट क्यों और योगी को देने दूट एंस और कुछ नहीं सब्सक्राद कॉस्त नहीं कि आपके अलाके में 10 परवरी को बोर्ट डाले जारे पता है आपको इसकी जानकारी है किसे देंगी कि वही सब कुछ करा है उन्होंने किसी उन्हें नहीं करा ना जाके भी नहीं थी वहाप पर लाइट भी है आपको क्या नाम है सर्थ रुपेश क्या करते हैं आप दुकान अपनी किस चीज की सिमन्ट सर्या की तो क्या लगता है इस बार आपकी इलाके में क्या मूड है देखो जब कि बार कॉंग्रेस बाजी मारेगी कॉंग्रेस सीट बढ़ रही है हमारे जहां से बावी उमीद वारे दिपक चोटी वाला वह अच्छी मेहनत कर रहे हैं अच्छा खुब लोगों में घूम रहे हैं बहुत अच्छी उम्मीद है उन्होंने कहा है कि इस बार य योगी जी के भी काम ठीक है को यह नहीं है लेकिन सरकार चैन्ज चाहते हैं अपकी योगी जी की समाज़ादी पार्टी की सरकार अखलेस यादव चीए और यहां राजकुमार भाटी जी का फुल भारी बहुमत से चल रहा है बाकी देखो क्या होता है सबकी चोईस अलग है आपके इलाके के बड़े मुद्दे आप क्या देखते हैं? कोई होगा सही करने वाला उसी को देखेंगे बोट चलिए इन से भी पूछ रहते हैं क्या नाम क्या है आपका तेविंदर भाटी गाउन वाली राजकुमार भाटी क्यों अपनी चोईस है हमारे गाउं का है सरकार बीजेपी की आएगी लेकिन फिर भी हमारे हैं का बनना च अपर जो है वो बीजेपी के कैंडिडिट उन्होंने का तेविंदर जो है राजकुमार भाटी उसे ही वोट देंगे आपका पता है आपके इलाके में वोटिंगे दस फरवरी को तो किसे वोट देने वाली है जी हम तो भी जेपी कुई देंगे क्यों बस नहीं को देना चाहते है कि उन्हें ने बहुत अच्छा किया देश के लिए मोदी जी ने बहुत अच्छा किया आप किसे वोटिंगे जी मोदी कुई पहले भी खैर हमने अभी भी देखंगे भी पूरा कंफरम नहीं है वो यह दो एक चीज होते बाइस वोटिंग जोती हैं तो हम अपने इछ थे हमें आप все तो यहां पर महिलाओं में भी मिली जुली प्रतिक्रिया हैं हम देख रहे हैं और यहां पर देखते हैं आपर कुछ उनकी पहली पसंद क्या है किसे वोट देंगे इस बार अखलेश सीट राजकुमार भाट यह अपना दो क्यों बस बाई यह अपना अखलेश राजकुमार दादरी भिदान सवा शेत्र जो है वो गुजर बहु लिला का माना जाता है पचास फीसीदी आबादी गुजरों की है और गुजर ही यहां पर निर्नाएक इस्तिती में होते हैं कि कौन जीतेगा और कौन हारेगा तो आप देखते हैं जब दस मार्च को नतीजे आएंगे तो यह साफ हो जाएगा कि दादरी विदान सवा सीट को किसने फते किया है नमस्कार